क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें आपको चार स्टेटमेंट्स दी हुई हैं। पहली स्टेटमेंट क्या है? A is the mother of B. आपको बोला गया ए जो है माँ है बी की। सेकंड स्टेटमेंट में है C is the son of A, C क्या है? बेटा है ए का। थर्ड स्टेटमेंट में है D is the brother of E, D भाई है ई का। और चौथी स्टेटमेंट में है E is the daughter of B, E क्या है? बेटी है बी की। ओके, आपसे पूछा है the grandmother of D is, आपने ग्रैंड मदर बतानी है डी की कौन है, ए बी सी ई, इन चारों में से कौन ग्रैंड मदर है डी की। ओके जी, चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में हमें दिया है A is the mother of B. मैं बी की मदर बनाऊंगा कौन? ए। बी के ऊपर मैंने ए बना लिया, ए के ऊपर माइनस लगाऊंगा क्योंकि ए क्या है? फीमेल है। नेगेटिव साइन का मतलब क्या होता है? Female. A is mother of B, ठीक है जी, बना ली। आगे है C is son of A, C कौन है? सी बेटा है ए का, तो ए का ही बेटा मैं नीचे बनाऊंगा, कौन आ जाएगा? सी। सी क्या आएगा? बेटा, इसके ऊपर प्लस लगा लेता हूँ क्योंकि मेल है, ये भी बन गया मेरा, ठीक है। तो आपको एक पता लग गया बात, ए बी की मदर है और बी का बेटा कौन है? सी है। मीन्स बी और सी क्या है? दोनों बहन भाई भी हो सकते हैं, भाई भाई भी हो सकते हैं, क्योंकि बी के बारे में अभी मुझे नहीं पता। थर्ड स्टेटमेंट देखता हूँ, उसमें शायद मुझे कुछ पता लग जाए। D is the brother of E, D क्या है? भाई है ई का, ई का भाई है। यहाँ पे तो कहीं पे हमें पता नहीं, डी नहीं आया, ई भी नहीं आया, इसको साइड में बनाता हूँ। D is brother of E, E का मैंने भाई बना लिया डी, उसके ऊपर लगा दिया प्लस, क्योंकि डी का मुझे पता लग गया क्या डी क्या है, मेल है। और फोर्थ स्टेटमेंट क्या है? E is the daughter of B, E बेटी है बी की। अब पता लग गया आपको, जो ई है वो बेटी किसकी है? बी की। तो बी के नीचे मैं क्या बना सकता हूँ? ई, और ई का भाई कौन है? डी। ई बेटी है बी की, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? माइनस। ओके जी, तो सारा कुछ पता लग गया, बस आपको बी का नहीं पता लगा बी मेल है फीमेल है। आपने बताना है the grandmother of D, D की ग्रैंड मदर कौन है। देखो डी के बारे में पता है, डी क्या है? ब्रदर है, तो डी के ऊपर तो पता है ना प्लस, क्योंकि यहाँ पे बना हुआ है तो प्लस यहाँ पे आ जाएगा। देखो ये दोनों बहन भाई हैं, ई की बी क्या है पता नहीं, माँ भी हो सकती है पिता भी हो सकता है, क्योंकि आपको ये बोला है कि ई बेटी है बी की, पर बी के बारे में नहीं बताया, बी उसका फादर है मदर है मुझे नहीं पता, मुझे ग्रैंड मदर ढूंढनी है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये फादर हो मदर हो कोई भी हो, पर उसकी आगे मदर आपको पता है कौन है, ए है। तो ई की ई की ग्रैंड मदर ए होगी, डी की भी ग्रैंड मदर ए होगी। क्यों? दोनों क्या हैं? भाई और बहन है। डी भाई है और ई क्या बहन है। ई की माँ या बाप दोनों में से कौन है? बी है, वो मुझे नहीं पता कौन है। और बी की माँ कौन है? ए है। तो देखो ये कौन बन गया, ये इसकी मॉम या डैड, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और उसके ऊपर कौन आ गया? ये आ गया ग्रैंड मदर। तो आंसर क्या आ जाएगा? डी का ग्रैंड मदर कौन है? ए। ओके।